अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं। Welcome back to my channel Saima's Daily Cuisine. आज भी जो मैंने बनाया Kabab masala Shami Kabab Recipe है, traditional recipe, daily routine recipe, very quick बने, डिलीशियस बने। इनका कलर देखें, इनका टेक्सचर देखें, कुरकुरे करारे, अंदर से बहुत ज़्यादा जूसी और मॉइस्ट है, बहुत ज़्यादा मज़ेदार बने, क्विक बने, डिलीशियस बने। अगर आपको पसंद है तो आप भी प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस बैटर से आप Kabab भरे पराठे बनाइए, Kabab पराठा रोल बनाइए, सैंडविच बनाइए, शामी बर्गर बनाइए, पुलाव बिरयानी के साथ सर्व कीजिए। बहुत ज़्यादा मज़ेदार डिलीशियस रेसिपी है, traditional recipe, Ramzan special recipe, सहरी स्पेशल रेसिपी। आइए इन मज़ेदार से कबाबों की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने तीन पाव के करीब चने की दाल लिए, उसको अच्छा सा वॉश कर लिया, उसको एक पतीली में डाल देंगे। वन के जी बोनलेस बीफ लिया है मैंने, अच्छा सा वॉश कर लीजिएगा, छोटी छोटी सी बोटियाँ बनवा लीजिएगा, वो इसमें ऐड कर दीजिएगा। रमज़ान भर के लिए इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके बहुत सारे Kabab इसमें से बन जाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप कम दाल से ही Shami Kabab बनाइए, ये बेहतरीन रेशो है। वन के जी बीफ में आप हाफ़ के जी से लेकर तीन पाव के करीब दाल ले लीजिए। अच्छा सा वॉश कर लीजिए, छोटी छोटी सी बोटियाँ बनवा लीजिए, बहुत बेहतरीन रेशे वाले Kabab बनेंगे हमारे। हाफ बाउल के करीब मैंने ये साबुत लाल मिर्च ली है, वन टेबल स्पून काली मिर्च ली है, दो से तीन अदद तेज़पत्ते लिए हैं, दो से तीन अदद दालचीनी की स्टिक लिए, पाँच से छः अदद छोटी इलायची लिए, चार से पाँच अदद लौंगे हैं, एक लार्ज साइज़ की प्याज लिए, उसको अच्छे से कट करके मैंने इसमें ऐड कर दिया। खड़ा मसाला जाएगा इसमें, तकरीबन एक इंच का टुकड़ा अदरक लिए मैंने, उसको कट करके ऐड कर दिया। पंद्रह से बीस जवे लहसुन के लिए उनको छील के ऐड कर दिया। ज़ीरा वन टेबल स्पून ऐड किया है। साबुत धनिया वन टेबल स्पून लेंगे, उसको अच्छा सा कूट के इसमें ऐड करेंगे। नमक जाएगा वन टेबल स्पून। मिर्चों और नमक का रेशो अपने टेस्ट के हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मज़ेदार बोटी रेशा Kabab बन रहे हैं। हाफ टी स्पून के करीब मैं यहाँ पे हल्दी ऐड करूँगी, थोड़ा सा कलर आएगा हमारे कबाबों में। वन टेबल स्पून के करीब पिसी लाल मिर्च ऐड किए मैंने इसमें, आप चाहें तो ऐड करें, नहीं तो नहीं ऐड कीजिएगा। तीन से चार गिलास के करीब अब इसमें मैंने पानी ऐड किया है ताकि हमारा कबाबों का मसाला पकना शुरू हो जाए। अब ये पकने के लिए तकरीबन तैयार हो गया है। अच्छा सा हम मिक्स करेंगे, तमाम पानी ऐड कर देंगे, तमाम दाल गोश्त और मसालों को अच्छा सा मिक्स करेंगे और पकने के लिए हम इसको रख देंगे। जब तक ये गलेगा, पहले हम इसको बॉयल देंगे अच्छा सा, फिर उसके बाद हम इसको हल्की आंच पे गोश्त और दाल गलने तक पकाएंगे। मज़ेदार Shami Kabab, बोटी रेशा Kabab हमारे तैयार हो रहे हैं। ये देखिए हमारे कबाबों के मसाले ने पकना शुरू हो गया, दाल और गोश्त गलना शुरू हो गए। जब तक ये दाल और गोश्त हमारे नहीं गल जाते हम उसको पकाते रहेंगे। पानी को खुशक कर लेंगे, फिर अच्छा सा हम उसको पीस लेंगे, चाहे आप चॉपर से पीसें, आप चाहे सिलबट्टे से पीसें, चाहे आप हावन दस्ते से पीसें। मैंने इसी बर्तन में दाल घोटनी से आप इसको कूट लीजिएगा। बेहतरीन बोटी रेशा Kabab मसाला देखें हमारा तैयार हो गया। बेहतरीन मज़ेदार जूसी टेक्सचर इसका आया है। एक एक रेशा आपको ज़ाहिर हो रहा है इसका। आप इसको इसी तरीके से बनाइएगा। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बोटी रेशा Kabab हमारे तैयार होने वाले हैं। अब हम ये देखिए, इसका टेक्सचर देखिए, इसका कलर देखिए, इसकी स्मूथनेस देखिए। अब हम मसाले ऐड करेंगे इसमें, जो कि हमारे कबाबों में बेहतरीन सा टेस्ट डेवलप करेंगे। वन टेबल स्पून के करीब यहाँ पे मैंने घी ऐड किया है और दो अदद के करीब अंडे मैंने लिए हैं, उनको मैंने ऐड कर दिया। अंडों से हमारे कबाबों को बेहतरीन सी बाइंडिंग मिलेगी, अच्छा सा कुरकुरापन मिलेगा। अब ये प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च और लेमन का हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। दो लाल साइज़ के प्याज लिए मैंने, पंद्रह से बीस अदद हरी मिर्चें लिए और हरा धनिया की एक गड्डी ली है। यहाँ पे पहले मैंने दो लेमन को निचोड़ लिया है, उनका जूस निकाल लीजिए और बीजों को हटा दीजिएगा। अभी प्याज ऐड कर रही हूँ, तमाम मसाले, हरा धनिया, हरी मिर्च, लाल मिर्च और प्याज ऐड कर दूँगी। उसके बाद हम इसको अच्छा सा मिक्स करेंगे। बेहतरीन मज़ेदार Kabab हमारे तैयार हो जाएंगे। ये देखिए इनका कलर देखिए, इतनी खूबसूरत सी फ्रेश वेजिटेबल्स हैं। आप फ्रेश वेजिटेबल्स का इस्तेमाल कीजिएगा क्योंकि हम इसको स्टोर करेंगे रमज़ान के लिए। फ्रेश वेजिटेबल्स यूज़ कीजिए जो कि आपके कबाबों में खूबसूरत सा रंग देंगे। बेहतरीन मज़ेदार Kabab मसाला हमने ऐड कर दिया है। अब हम इसको अच्छा सा मिक्स करेंगे। मज़ेदार बोटी रेशा Kabab हमारे तैयार हो रहे हैं। आप प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा। इसमें बैटर से आप पराठा रोल बनाइए, शामी बर्गर बनाइए, सैंडविचेस बनाइए, पुलाव बिरयानी के साथ सर्व कीजिए, ग्रीन चटनी, रायता, सलाद ऐड कीजिए। मज़ेदार बोटी रेशा Kabab तैयार होना है। आप इनको अच्छा सा मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम बैटर को फ्रिज में रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए। उसके बाद हम इसकी टिक्कियाँ बनाएंगे, उसको हम फ्रीज़र में रख के इसको हम स्टोर कर लेंगे। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसको निकाल सकते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मेरे तमाम मिक्सचर जो है कबाबों का, इसमें वेजिटेबल ऐड हो गए, यकजा हो गए। अब मैं इसको फ्रीज़ कर दूंगी ताकि थोड़ा सा ये कि बाइंड हो जाएंगे। उसके बाद मैं इसको टिक्कियाँ बनाकर फ्रीज़र में रख दूंगी। अपनी ज़रूरत के हिसाब से इस्तेमाल करेंगे इसको हम। आइए इसको हम फ्राई करके दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए मज़ेदार Kabab हमारे अच्छे से बाइंड हो गए हैं। मैंने यहाँ पर किसी कॉर्नफ्लोर, ना ही ब्रेड क्रम्स और ना ही अंडे की कोटिंग करी है। तमाम अज्जा जो हमने ऐड किए हैं उन्हीं के ज़रिए हमारा खस्ता करारे Kabab बन रहे हैं। तेज़ गरम तेल में इसको हम फ्राई करेंगे।
फिर जब नीचे तक सिक जाएंगे तो उसको हम टर्न कर देंगे। बेहतरीन मज़ेदार कुरकुरे Kabab हमारे तैयार हो रहे हैं। आप इसको ग्रीन चटनी, रायता, सलाद के साथ सर्व कीजिए। आप प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा। Ramzan Special Recipe है, बना के रख लीजिए। सहरी में आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। पराठों के साथ सर्व कीजिए। ये देखिए मज़ेदार कुरकुरे Shami Kabab तैयार हो गए। आप मेरे चैनल पर और भी रेसिपीज़ मौजूद हैं। पुलाव, बिरयानी, Kabab, स्वीट रेसिपीज़ मौजूद हैं। Ramzan Special Recipe मौजूद हैं। चना चाट, आलू टिक्की, दही बड़े, ग्रीन चटनी रायता, ग्रीन चटनी, ग्रीन चटनी दही बड़े, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपीज़ मौजूद हैं। कढ़ाई रेसिपीज़ मौजूद हैं। कौरमा रेसिपीज़, कटा मसाला कीमा, पुलाव बिरयानी, सिंधी बिरयानी, मज़ेदार रेसिपीज़ मौजूद हैं। आप प्लीज़ उनको भी वॉच कीजिए। Don't forget to watch complete video. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अल्लाह हाफिज़ होने के बाद bye bye, take care, see you next video. Till then अल्लाह हाफिज़।